हेलो फ्रेंड्स, आपके यूट्यूब चैनल MATHS WIZARD में आपका स्वागत है। तो जैसे कि पता है कि आपको मैं इस चैनल के माध्यम से मैथमेटिक्स कंटेंट प्रोवाइड करवाता हूँ, साथ ही साथ आपको टीचिंग से रिलेटेड जो भी वैकेंसी अपडेट होती है उसका भी मैं आपको अपडेट देता हूँ। साथ ही साथ मैं जो कुछ भी आपके साथ सीखता हूँ और जो कुछ भी कहीं से मेरे को कुछ नॉलेज आइडिया होता है तो उसके साथ भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, ताकि आप जो है वो खुद को मोटिवेटेड रख सके और आपको आप भी मतलब कुछ सीखे। मतलब सीधी सी बात है कि अगर आप किसी किसी को फॉलो करते हैं या कहीं से कोई अच्छी बातें जानते हैं तो आपको काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो आज के विषय में बात करेंगे कि कौन से एग्ज़ाम को तैयारी करना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले कोई भी एग्ज़ाम का प्रिपरेशन करने से पहले आपको जो है आपका आपका वीकनेस और आपको अपना स्ट्रेंथ जो है वो क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए कि आप किस चीज़ में एक्सपर्ट हैं और आपका आपका आपकी वीकनेस क्या है, कौन से चीज़ को आप जो है वो बहुत ही आसानी से जो है वो क्या कर लीजिएगा, प्रिपरेशन कर लीजिएगा। तो इसका पता करने के लिए क्या करिए, आप उस पार्टिकुलर एग्ज़ाम के नेट आजकल सबके पास होता है, मोबाइल मल्टीमीडिया सेट भी आजकल जो है वो सभी लोगों के पास होता है। तो इस केस में आपको क्या करना चाहिए, इस केस में आपको जो है वो आ, उस एग्ज़ाम के पार्टिकुलर एग्ज़ाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का सबसे पहले जुगाड़ करना चाहिए और उसके आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को जो है वो बहुत ही गहराई से आपको देखना चाहिए, लगातार थ्री इयर्स फोर इयर्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को जब आप थोड़ा गहराई से अच्छे से देखिएगा कि उसमें क्या है, रीजनिंग का है, मैथ्स का है, <clears throat> जीके जीएस है, क्या कैसा है, जब आप उसको बहुत ही ध्यान से देखिएगा तो आपको आइडिया लग जाएगा कि क्या ये एग्ज़ाम निकाला जा सकता है और क्या ये एग्ज़ाम नहीं निकाला जा सकता है, कौन सा आपका जो सब्जेक्ट है वो स्ट्रांग है, कौन सा आपका एग्ज़ाम, कौन सा सब्जेक्ट मतलब ये जो है आपका कौन सा आपका वीक पॉइंट है, वो आपको सब कुछ प्रॉपर वे में पता चल जाएगा। अब बस क्या है, जो आपको मतलब जो आपका क्या है आपका ये आ, जो आपका स्ट्रांग है वो तो है ही, लेकिन जो आपका वीक है उस पर क्या करना पड़ेगा, आपको पार्टिकुलर वे में काम करना पड़ेगा, उस पर आपको टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि आप उसको पढ़िएगा, उससे रिलेटेड क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा, उससे रिलेटेड क्वेश्चन का प्रैक्टिस करिएगा, उसमें आप एक्यूरेसी लाइएगा, ठीक है। तो जब आप उस पर काम करना स्टार्ट कर दीजिएगा, धीरे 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 आप देखिएगा कि जो सब्जेक्ट आपका क्या था, वीक था, वो भी जो है वो धीरे धीरे आपका क्या होने लगा, सही होने लगा, प्रॉपर वे में आपका होने लगा। तो ये सब चीज़ समझना टेक्निकल वे में बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आप ऐसा नहीं कि आपको कोई बोल दिया कि आप इस एग्ज़ाम की तैयारी करिए, आप उस एग्ज़ाम की तैयारी कर दिए, आपके किसी रिलेटिव ने बोल दिया कि इस एग्ज़ाम की तैयारी करिए, उस एग्ज़ाम की तैयारी करिए, तो ठीक है, उनकी बातों को सुनना चाहिए, लेकिन उन, उनको जो है तैयारी नहीं करना है, तैयारी आप ही को करना है और एग्ज़ाम भी आप ही को जो है क्या करना है, आ, निकालना है और आपको मतलब जॉब लेना है। तो आप आपका वीकनेस और आपका स्ट्रेंथ आपसे बेहतर कोई जान नहीं सकता और आप किस चीज़ को कर सकते हैं और कितना आप में एबिलिटी है। ऐसे तो आदमी में बहुत ही ज़्यादा एबिलिटी है, अगर आदमी अपने एबिलिटी को आइडेंटिफाई कर गया टाइम पर तो आराम से वो अब कुछ भी कर सकता है, ठीक है। लेकिन फिर भी आपका क्या है एबिलिटी, क्या है स्ट्रेंथ, वो आपको आपको जानना ज़रूरी है। और इस टाइप से आप किसी भी एग्ज़ाम की, चाहे वो आपका टीचिंग का एग्ज़ाम हो या फिर कोई भी सेक्टर का आपका एग्ज़ाम हो, तो अगर आप पार्टिकुलर में पहली बार इस एग्ज़ाम के बारे में सोच रहे हैं तो आपको इस टाइप का टेक्निकल नॉलेज आपको जो है वो आपके पास क्या होना चाहिए, रहना चाहिए। ये सब नॉलेज जो है आपको क्या होगा, आपको हेल्प करेगा आपके पार्टिकुलर एग्ज़ाम की तैयारी करने के लिए। क्योंकि अगर आप बिना सोचे समझे ही किसी एग्ज़ाम की ऐसे ही आप तैयारी करने लगते हैं और आप आधा टाइम उसमें देते हैं और कुछ समय देने के बाद आपको लगता है कि थोड़ा सा ये सिलेबस हार्ड है, थोड़ा सा ये नहीं निकल पाएगा, ऐसे वैसा कुछ समथिंग समथिंग होता है, माइंड में आता है, तो इस केस में आपका क्या होगा, फिर आप दूसरे टाइप दूसरे एग्ज़ाम की तरफ क्या कर जाते हैं, आप मूव कर जाते हैं कि अच्छा इसको देखते हैं फिर उसको देखते हैं, और इस टाइप से आप क्या रहते हैं, डाइवर्टेड रहते हैं और आप जो है वो कहीं पर एक पार्टिकुलर एग्ज़ाम पर कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं। तो इसीलिए एग्ज़ाम के प्रिपरेशन को स्टार्ट करने से पहले से टेक्निकल वे में हर एक चीज़ को डिसाइड करने से पहले, चाहे आपका एग्ज़ाम ही हो चाहे आपका लाइफ में कोई और भी अदर चीज़ हो, तो कोई भी चीज़ को आपको जो है वो डिसाइड करने से पहले आपको जो है एक बार उसको प्रॉपर वे में, टेक्निकल वे में क्या करना चाहिए, सोचना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो यकीन मानिए आपका वो मतलब आप कोई भी डिसीजन को सोच समझ के लेते हैं तो आप यकीन मानिए कि आपके लिए वो काफ़ी हेल्पफुल होगा और आप जो है वो मतलब बाद में आपको रिग्रेट नहीं होगा, बाद में आपको जो है वो ऐसा नहीं होगा कि अरे मैंने ये क्यों किया, मेरे को वो करना चाहिए था, तो ऐसा कुछ आपको नहीं होगा। आप आराम से जो है वो आपने जो सोचा वो आपका हो जाएगा। तो इस टाइप से आप कोई भी चीज़ का पार्टिकुलर वे में क्या कर सकते हैं, प्लान कर सकते हैं और प्लान करके जो है वो उसको आ, कर सकते हैं और इस टाइप से अपना तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं, कुछ भी काम कर सकते हैं। कोई भी काम को स्टार्ट करने से पहले उसके टेक्निकल वे में उसके सभी पहलुओं को थोड़ा सा सोच समझ लेना बेहद ज़रूरी होता है। अगर आप थोड़े से सीरियस वे में कोई भी डिसीजन लेते हैं तो यकीन मानिए वो आप बाद में जब उस डिसीजन को जो है वो रिग्रेट मतलब आपको नहीं होता है। और ऐसे ही आप हड़बड़ी में कोई भी डिसीजन ले लेते हैं तो इस केस में आपको क्या होता है, इस केस में आपको जो है वो आप जब उस आपका काम इनकम्प्लीट रह जाता है तो आपको काफ़ी जो है वो क्या होता है मतलब अजीब टाइप से आप फील करते हैं। तो इस टाइप से आपको कोई भी डिसीजन लेना चाहिए। मैं भी इधर से कुछ ना कुछ सीखता हूँ तो मैं सोचता हूँ आपके साथ शेयर कर सकूँ, ठीक है। तो एक छोटा सा बात था, मैं सोचा कि आपके साथ शेयर करूँ। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आपको चैनल से कुछ भी हेल्प मिला तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ हर एक दिन मैं कुछ ना कुछ अपडेट जो है वो क्या करता रहता हूँ, शेयर करता रहता हूँ, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।